जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने परिवार भारतवर्ष Classes में। इस वीडियो में हम आज 2 अगस्त दिन शुक्रवार को प्रार्थना सभा में पढ़े जाने वाले समाचार और सामान्य ज्ञान प्रश्नोत्तरी के प्रश्न कक्षा एक से लेकर के बारह तक विद्यार्थियों के लिए करने वाले हैं। तो शुरुआत करते हैं आज के शानदार से सुविचार के साथ। कहता है, महान कार्य करने का एकमात्र तरीका यह है, आप जो करते हैं उससे प्यार करें। The only way to do great work is to love what you do. ठीक है बच्चा, वो कहते हैं ना कि अपने काम से नाम बनाओ, काम से नाम बनाओ। ठीक है, यदि आप काम से नाम बनाओगे तो फिर आगे चलकर आपका नाम से ही काम हो जाएगा। बिल्कुल, ये बात बहुत ही अच्छी सच्ची बात है बच्चा कि यदि आप अभी अपने काम से नाम बनाओगे, अपना नाम कमाओगे, तो आगे चलकर आपका नाम मात्र से ही काम हो जाएगा कि नहीं, उनका काम है, उनका नाम है, आराम से काम हो जाएगा। बात बहुत ही शानदार सी है, थोड़ा विचार कीजिएगा। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं आज के प्राथमिक स्तर के प्रश्न के साथ। कक्षा एक से लेकर के पांच तक के विद्यार्थियों को ये प्रश्न पूछे जाएंगे। देता है पहला प्रश्न, भारत का राष्ट्रीय वृक्ष क्या है? तो यह है बरगद। भारत के आपको राष्ट्रीय प्रतीक याद रखने हैं। कितने बच्चों को भारत के राष्ट्रीय प्रतीक याद है? तो याद रखेंगे राष्ट्रीय वृक्ष बरगद। राष्ट्रीय पशु पूछेगा तो बाघ लिखेंगे, राष्ट्रीय पक्षी पूछेगा तो मोर भी बताएंगे, राष्ट्रीय यहाँ पे राष्ट्रीय फल पूछेगा तो आम बताएंगे, राष्ट्रीय गीत पूछेगा तो वंदे मातरम, राष्ट्रीय गान जनगण मन, राष्ट्रीय चिन्ह सत्यमेव जयते है। दे रखा है विश्व के सबसे बड़े महाद्वीप का नाम बताएं, तो यह एशिया महाद्वीप है और एशिया महाद्वीप में ही हमारा देश भारत अवस्थित है। तीसरा प्रश्न पूछता है प्राथमिक रंगों के नाम बताएं, तो प्राथमिक रंग तीन है, लाल, पीला और नीला। चौथा प्रश्न, भारत का प्रथम नागरिक कौन है? भारत के प्रथम नागरिक भारत के राष्ट्रपति को कहा जाता है। ठीक है, और तीनों सेनाओं, थल सेना, जल सेना, वायु सेना, तीनों सेनाओं के सर्वोच्च कमांडर भी भारत के राष्ट्रपति ही होते हैं। चंद्रमा पर कदम रखने वाला प्रथम व्यक्ति कौन है? तो ये है नील आर्मस्ट्रॉन्ग, नासा की तरफ से गए थे ये। उच्च प्राथमिक स्तर का प्रश्न है, कक्षा छह से लेकर के आठ तक के विद्यार्थियों के लिए समान ज्ञान प्रश्नोत्तरी। पहला प्रश्न, संसद का उच्च सदन कौन सा होता है? राज्यसभा। हम सभी जानते हैं संसद में दो सदन होते हैं, एक होता है लोकसभा और दूसरा होता है राज्यसभा। लोकसभा को बोला जाता है निम्न सदन, ठीक है, और राज्यसभा को बोला जाता है उच्च सदन।
भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? सुचेता कृपलानी जी थी। संयुक्त राष्ट्र संघ में सर्वप्रथम हिंदी में भाषण देने वाले व्यक्ति कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी जी थे। चौथा प्रश्न, मिस वर्ल्ड का खिताब पाने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन है? तो ये है रीता फारिया जी। सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बना है? तो ये नर्मदा नदी पर बना है। यहाँ पर नर्मदा नदी, सरदार सरोवर बांध और अटल बिहारी वाजपेयी तीनों याद रखेंगे, आपके लिए बहुत ही शानदार सा है। चलिए अगला प्रश्न है माध्यमिक स्तर का प्रश्न, कक्षा नौ से लेकर के बारह तक के विद्यार्थियों के लिए। पहला प्रश्न, अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद उन्नीस सौ अड़सठ की स्थापना किसने की? तो ये कार्तिक उरांव ने जी की थी। W T O world trade organisation का मुख्यालय कहाँ है? तो ये जेनेवा में है। युकी भावरी का संबंध किस खेल से है? टेनिस प्लेयर हैं ये। प्लास्टर ऑफ पेरिस किससे प्राप्त होता है? जिप्सम से प्राप्त होता है। तराइन का प्रथम युद्ध उन्नीस सौ इक्यानवे में किसके मध्य लड़ा गया था? तो मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच लड़ा गया था। चलिए अब हम करते हैं आज का मुख्य समाचार बहुत ही शानदार तरीके से। देखिए कुछ यहाँ पे शोक संदेश भी है, बहुत ही दुखद है। केरल के वायनाड में भीषण भूस्खलन में मरने वालों की संख्या एक सौ सड़सठ तक पहुँच गई है। इस हादसे पर रूस ने भी गहरा दुख व्यक्त किया है। हादसे को लेकर रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने पीएम नरेंद्र मोदी को शोक संदेश भेजा है। केरल के वायनाड में बीते दिनों भयंकर भूस्खलन हो रहा है, इसमें लगभग एक सौ सड़सठ लोगों की यहाँ पे जान चली गई है। सभी यहाँ पर बहुत ही ज्यादा सदमे हैं, सदमे में है साथियों। और भारतवर्ष Classes के द्वारा मैं भी जितने भी लोग यहाँ पे जिनकी मृत्यु हो गई है उन सभी की आत्मा के शांति के लिए मैं इस वर्ष प्रार्थना करता हूँ कि हे प्रभु, हे, हे प्रभु, उन सभी के परिवारजनों को इस दुख शक्ति में, इस दुख की घड़ी में उन्हें आश्वासन देना, उन्हें यह सहने की शक्ति देना, क्योंकि जिसके परिवार में जो भी चला जाता है ना, बहुत ही यहाँ पे ज़्यादा तकलीफ होती है। राष्ट्रीय खबर दे रखा है प्राकृतिक कहर यहाँ पे हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में बादल फटने से हाहाकार मच गया। कुल्लू के रामपुर क्षेत्र के, के समेत स्थित एक पावर पॉइंट प्रोजेक्ट के 19 लोग बादल फटने से के बाद से लापता हैं। वहीं उत्तराखंड के केदारनाथ और टिहरी में बादल फटने से लोगों की काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। यहाँ पे अगला है वज्रपात से संबंधित। झारखंड में बुधवार को वज्रपात से आठ लोगों की मौत हो गई, वहीं दर्जन भर लोगों के घायल होने की सूचना है। गढ़वा में दो, हजारीबाग में दो, लातेहार में एक, गिरिडीह में एक और लोहरदगा में एक व्यक्ति की मौत हो गई। वहीं घायलों का इलाज स्थानीय अस्पताल में जारी है। साथियों, मैंने आपको कई बार कहा है कि यदि आप बारिश हो रही हो और वज्रपात हो रही हो तो उस समय घर में आप रहें। यदि आप घर में तो घर में सुरक्षित रहें, कार में जा रहे हो तो कार के अंदर रहें, किसी पेड़ के किसी बड़े पेड़ के नीचे शरण ना लें और लोहे इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों से आप दूर रहेंगे। खेल जगत का समाचार है क्रिकेट का। यहाँ पे भारत का स्टार निशानेबाज मनु भाकर ने रविवार को पेरिस ओलंपिक में 10 मीटर एयर पिस्टल पर स्पर्धा में कांस्य पदक जीतकर इतिहास रच दिया। मनु ने ब्रॉन्ज जीतकर पेरिस में न केवल भारत का खाता खोला बल्कि निशाने निशानेबाजी में ओलंपिक पदक के 12 साल के इंतजार को भी समाप्त किया। 22 साल की मनु ओलंपिक में पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला निशानेबाज भी बन गई। शिक्षा कैरियर टेक्नोलॉजी का है। झारखंड में जेपीएससी ने लंबे समय के बाद वन संरक्षण पदाधिकारी और सहायक वन संरक्षण की नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू कर दी है। 29 जुलाई से ऑनलाइन आवेदन भरा जा रहा है। ठीक है, ये यहाँ पर ये बहुत ही शानदार सा दे रखा है। आज 2 अगस्त को यहाँ पे 2 अगस्त उन्नीस सौ अंठानवे the parliament passed a bill to take over the administration of India from the East Indian Company by the British crown. यहाँ पे आज ही के दिन उन्नीस अठारह सौ अंठानवे को पार्लियामेंट में एक बिल पास हुआ था जिसमें एक यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन था कि East India Company British crown को यहाँ पे दिया जा रहा है। वर्ड ऑफ द डे है यहाँ पे ग्रीन हॉर्न यानी मूर्ख युवा, मीनिंग इनएक्सपीरियंस एंड नेव, अनुभवहीन और अनुभव अनुभवविहीन। सेंटेंस बनेगा she is a complete greenhorn when it's come to cooking. प्रेरक प्रसंग आज का करते हैं, बहुत ही शानदार सा है। दुनिया एक दर्पण है, ठीक है, क्या कहता है? दुनिया एक दर्पण है, यह दर्शाती है कि हम एक व्यक्ति के रूप में कौन हैं। एक दिन दो युवक एक गुरु से मिलने आए। दोनों व्यक्ति अपना शहर छोड़कर यात्रा कर रहे थे। रास्ते में गुरु का आश्रम आया और उन्होंने वहां रुकने और उनकी सलाह का आशीर्वाद सलाह और आशीर्वाद लेने का फैसला किया। गुरु ने पहले युवक से पूछा कि अपना गृहनगर छोड़ने का उसका उद्देश्य क्या है। उस आदमी ने कहा, मुझे शहर से नफरत है। शहर में हर कोई स्वार्थी है और मैंने स, मैंने शहर में बहुत कठिन समय बिताया है। मैं बेहतर अवसर खोजने के लिए शहर छोड़ रहा हूँ। गुरु ने उससे कहा कि उसे दुनिया में कहीं भी ऐसा शहर नहीं मिलेगा और कहा कि उसे वही यात्रा रोक देनी चाहिए। दूसरा आदमी से वह सवाल पूछा गया तो वह उसने कहा, सर मुझे अपना गृह नगर बहुत पसंद है। मैंने नई जगहों को देखने और अनुभव को बढ़ाने के लिए शहर छोड़ने का फैसला किया है। मैं अलग अलग जगहों पर काम करना चाहता हूँ और नई चीज़ें सीखना चाहता हूँ। तब गुरु ने उससे कहा कि वह अपनी यात्रा जारी कर सकता है, रख सकता है और वह जहाँ भी जाएगा उसका उद्देश्य मिलेगा। कहानी से शिक्षा हमें मिलती है कि दुनिया हमारे लिए एक दर्पण है। अगर हम चीज़ों को नकारात्मक दृष्टि से देखेंगे तो दुनिया में केवल नकारात्मक ही नजर आएगी। अगर हम चीज़ों को सकारात्मक दृष्टि से देखते हैं तो दुनिया एक सकारात्मकता की जगह लेगी और हम सीख सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं। तो ये था आज का समाचार। बहुत बहुत धन्यवाद, है ना। मेरा विद्यालय मेरा अभिमान, जय झारखंड। वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा और भारतवर्ष Classes पर आप सभी नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर ज़रूर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।